श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर Har Mahadev. आप लोगों को पता होगा कि पूज्य पंडित प्रदीप जी मिश्रा के द्वारा हर वर्ष सावन शिवरात्रि में ऑनलाइन अभिषेक होता है और हर साल की भांति इस साल भी गुरुजी 15 जुलाई को पूजा और अभिषेक करवाने जा रहे हैं। अगर आप इस पूजा में भाग लेते हैं और इसका आनंद लेना चाहते हैं तो गुरुजी के YouTube चैनल और Facebook चैनल और आस्था टीवी पे भी ये प्रोग्राम रात्रि के 8 बजे से शुरू होने वाला है। क्योंकि गुरुजी ने बताया है कि पहले अगर हम शाम में करते थे, 6 बजे 7 बजे करते थे, तो बहुत सारे जो जेंट्स होते हैं, जो पुरुष होते हैं, वो अपने दुकान को छोड़ के नहीं आ पाते थे और वो पूजा में भाग नहीं ले पाते थे। इसलिए इस बार जो पूजा होने वाली है रात्रि को 9 बजे होगी 15 जुलाई को। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को पूजा में और अभिषेक में जो भी सामग्री लगेगी और क्या-क्या गुरुजी ने नई-नई सामग्री बताई है वो सारी लिस्ट हम आपको इसी वीडियो में बताने वाले हैं फोटो के साथ, जो कि आपको समझने में दिक्कत ना हो सके और बाजार में आप आराम से खरीद सकते हैं। और अंतिम में हम यह भी बताएंगे अगर आपको कोई सामान नहीं मिलता है तो उसे हमें किस प्रकार से उस सामान के बदले में दूसरे सामान को किस तरह से हम यूज करेंगे, प्रयोग करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग पूजन सामग्री की जो लिस्ट है उसे हम लोग देख लेते हैं। तो वीडियो को अंतिम तक और आराम से देखिएगा। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने घर से एक लोटा जल यानी एक कलश जल रख लेना है। उसके बाद गेहूं के 21 दाने, गेहूं के दाने वंश वृद्धि के लिए होता है तो गेहूं के 21 दाने रखने हैं। कमल गट्टे 5 रख लेना है। अगर कमल पुष्प मिल जाता है तो अच्छी बात है, क्योंकि कमल फूल जल्दी बहुत जगह नहीं मिलता है, इसीलिए गुरुजी ने बोला है कि कमल गट्टे रखने हैं। चावल दाने यानी अक्षत जो हम बोलते हैं 108 चावल के दाने रखने हैं, साबुत होने चाहिए, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा। काली मिर्च जो होती है 21 काली मिर्च चाहिए। उसके बाद काला तिल, एक चुटकी काला तिल रख लीजिएगा, एक धतूरा रख लीजिएगा। बेलपत्र 7 बेलपत्र चाहिए, अच्छे साफ सुथरा बेलपत्र। कोशिश कीजिएगा कि बेलपत्र में पहले से थोड़ा चंदन लगा दीजिएगा। समी पत्र आपको 7 लेने हैं, लाल गुलाब 7 लेने हैं। अगर लाल गुलाब नहीं मिलता है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप उसके जगह पे कोई दूसरा पुष्प भी साथ ले सकते हैं। उसके बाद गोल सुपारी आपको 3 लेना है, एक गणेश जी के लिए, दूसरा गोरा जी के लिए और तीसरा सुपारी जो होगा वो आपको संकल्प वहाँ पे जब लेंगे तब। उसके बाद 2 जोड़ा आपको जनेऊ लेना है। देसी घी का 2 दीपक आप लोग तैयार करके रखिएगा। एक दीपक जो है जिसमें थोड़ा ज़्यादा घी डालिएगा, जो कि आपको अखंड रहेगा, यानी कि पूजा जब तक समाप्त नहीं होता तब तक वो जलेगा। और एक दीपक आपके आरती के लिए ज़रूरत पड़ेगी। ऋतु के हिसाब से आप 5 फल ले सकते हैं, 5 तरह के फल ले लीजिएगा। मिठाई आपकी जो मर्जी हो वो रख लीजिएगा। अगरबत्ती, धूप, माचिस लेना नहीं भूलिएगा, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि हम माचिस भूल जाते हैं, फिर उठ के हमें जाना पड़ता है, तो माचिस भी अपने साथ में रखिएगा। इत्र लेना है। उसके बाद देखिए जो कुछ गुरुजी ने विशेष यानी कुछ इस बार अलग तरीके से बताया कुछ चीज़ों को, उनको भी ध्यान रखिएगा। आपको हल्दी, अबीर, गुलाल और मेहंदी ये भी रख लेना है। पीला चंदन रखना है। मोली हाथ में जो हम लोग कलाई में बांधते हैं वो रखना है। कपूर रखना है आरती के लिए। लौंग इलायची रखना है। पंचामृत आपको 2 कटोरे में पहले से बना के रखना है। उसके बाद अलग से आपको दूध, दही, घी, शहद, शक्कर अलग-अलग कटोरे में रख लेना है। गंगा जल भी साथ में रखिएगा।
ये सारी की सारी सामग्री की लिस्ट हमने आपको बता दी। कहीं भी कोई भी दिक्कत आती है तो आप पीछे जाके रोक के फिर भी देख सकते हैं। और एक चीज़ का विशेष ध्यान रखिए, कोई भी दिक्कत आता है तो प्लीज़ आप हमें Facebook और Instagram पे मैसेज कीजिएगा, जिसका कि आंसर हम आपको जल्दी दे सकते हैं। और पार्थिव शिवलिंग जो है किस तरह से बनाना है उसको भी बता दिया हूँ। और पार्थिव शिवलिंग आप लोग पहले से बना के रखिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उसे आप देख लीजिएगा एक बार। पार्थिव शिवलिंग का जो विसर्जन है उसी रात में हमें अपने घर में ही कर लेना है, यानी कि घर में जो आपका बाग बगीचा होता है वहीं पे करना है, जो कि गुरुजी भी दिखाएंगे और गुरुजी भी बताएंगे रात्रि में। और जो सामान हमने आपको पहले ही बताया कि जो सामान आपको नहीं मिल रहा है, जैसे कि मान लेते हैं कि काली मिर्च नहीं मिल रही है, तो इक्कीस काली मिर्च की जगह पे आपको क्या करना है, इक्कीस चावल के दाने रख लेने हैं, ठीक है। जो सामान आपको नहीं मिलेगा उतने ही चावल के दाने रख लीजिएगा, मगर पहले कोशिश कीजिएगा कि सारे सामान आपको उपलब्ध हो सके। तो मैंने पूरी तरह से आपको बता दिया, कोई भी दिक्कत आता है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, Har Har Mahadev.